टेंपो को ट्रेक्टर ने मारी टक कर टेंपो सड़क के किनारे ताला पर पलता दो की मौत दो घायर। बांदा जन्पत की बबेरु कजबे के औरंगाबाद में बबेरु से कायल जा रही टेंपो को सामने से तेज रफ़तार टेक्टर ने टककर मार दी, जिसमें टेंपो अन्यंत्रित होकर सड़क के किनारे तालाब पर पलट गे, जिसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई, वहीं दो लोग अन्य घायल हो गए, जिनको जिला अस्पिताल में भरती कराया गया है, मामला बबेरु कजबे के औरंगोड गेस इजिन एजन्सी के पास का है, जहां बुद्वार की शाम करीब साड़े साथ बजे बबेरु से एक टेंपो में सवार होकर चार लोग फफुन्दी कायल गाउं जा रहे थे, तभी गैस इजन्सी तालाब के पास सामने से आ रहे है ट्रेक्टर ने तक कर माण दी, जिसमें टेंपो सड़क की किनारे तालाब पर पलट गी, जैसे ही आसपास की लोगों ने देखा तो पुलिस का सूचना दी, मौके पर पहुची पुलिस और करामिलों की मदद से जेसीबी के द्वारा टेंपो में दबे लोगों को बहार निकाला, जिसमें टेंपो चालग गंगाराम पुत्र केदार मौरे उम्र करीब 36 वर्श वर रामकिशोर पुत्र दश्रत मौरे उम्र करीब 65 वर्श निवासी दोनों कायल थाना बबीरू की अस्पिताल रैफर कर दिया गया, वहीं मौत की ख़बर सुनकर मौत के परिवार वालों का रोरो कर बुरा हाल है, पुलिस ने दोनों मौत को के शव को कबजे में लेकर पंच नामा भर कर पोस्ट मार्टम ही टू बांदा मेडिकल कॉलेज के मर्चरी हाउस भिजवा दिया वहीं टककर मालने वाले ट्रेक्टर को पुलिस ने कबजे में कर लिया है और पुलिस के द्वारा आगी की कारवाई की जा रही है, बांदा से संबाद दाता विनेसी हो कि रिपो क्या नाम है हमारा नाम प्रमोत कुमार माउरया घटना हुई है घटना हमारे सगे भतीजे थे और यह टंपू लेके मनलब सभिशी करवा के अपने गाउं जा रहे थे बावेरू से इसके बाद टंपू जब बावेरू सुनिकल के गैस जेशी के पास बसा उधर से टेक्टर खारा रहा था के ट्र ने टंपू में ठोकर मारा और तंपू सीधा तला कि चला गया तलाम में पलट गया इसमें चार लोग से जिसमें बोशाय हो चुके हैं कि इंकी इंकी माट हुए गंगाराम बीडीसी सदस्य है और अब आन की सोर्मार फोड़ाई-बाद्वा दो लोग बचे हैं जिलाश्पताल में भरती हैं जिलाश्पताल भेज़ा गया है हाँ क्या नाम है आपका मेरा नाम प्रमॉप कुमार मॉप आपको कौन है मेरे भती खाना चित्र बबीरू कजबा बबीरू औरन रोड पर एक ट्रेक्टर द्वारा एक टैंपू टकर मार दी गई जिसम कि पत्नी के तहरीर के अधार पर इस्थानी अधाने पर मुकत्मा पंचिक्रित कर अगरिम करवाई की जारी है लॉन आर्डर की कोई समस्या नहीं है